नमस्कार दोस्तों चलिए आज हम देखते हैं त्री टेप्स एलकम डिंग्स रिष्ट्राइन और होटल्स में कैसे बनाते हैं वो अब घर पे चरूर बनाए हैं तो यह देखे हमने सबसे पहले लेमन ले लिया हूँ और आपका पास गोल लेमन है तो वो ले ले क्योंकि यह ल लोटी बेलने वाला बेलन है तो उससे भी हलका क्रस्ट कर सकते हलका सा क्रस्ट करना है और उसका बाद आप अगर ठंडा लेना चाहते तो प्लीज एसाइद करें मतलब ब्रफ नहीं तो नहीं करें इससे पहले हमने लेमन का चूस और वन टेबले स्टोन शुगर शिरूप आपको जादा मीठा पसंद नहीं तो ना ले उसका बाद इसमें हम एड करने वाले हैं भरजिन मजटो के जो मिन्ट फ्लेवर जो मिलता है शीरूप हमने वो एड क्या हूँ वन टेबल स्पियन के जैसा और इसमें हमने लेमन का गार्निशिंग किया हूँ और शोडा का जग हमने बिना आइस का जो अश्पैठन डाया उतना में हो गया है तो चलिए देखते हैं दूसरा रिसेपी अब हम बनाएंगे बटर मिल्क दही वाला मिल्क वाला नहीं दही वाला तो जिसमें हमने खटा दही और साथ में था से करीब तता चोटा चोटा से कटा हूँ थोड़ हम बना रहे हैं और आप लोग चाहें तो घर पे एस का कर सकते नहीं है तो बड़ा एसपोन से फेटी लगा सकते हैं और इसी तरीका से दो ट्रीक हमने आपका दिया हो और घर पे जब भी गेस्ट आए तो गर्मी के मुश्म में अच्छा अच्छा हाथों से अच्छे-च्य आप जो है बना के पिलाए तो आप से जरूर पुछेगा आपने ये रिसीपी कहां से देगा तो प्लीज प्लीज आप लोग सिप्शंकर से चैनल को जरूर आप लोग नाम बोलिए और इस चैनल को और भी आगे बराइए हम ऐसा ही अच्छा चा इंट्रेस्टिंग आप लोग गिश्क अपिणे फिलेंगे ओर ठंडा हो अगर आप ठंडा नहीं लेना चाहते हैं तो मत अड़ कीजिये और हमने इसमें इसमें ऐसे क्रिम एड़ को मैंगो एसक्रिम और मैंगो की जगह हमने मैंगो कर्स का इस्तिमाल अगर मीठा चाहिए तो आप लोग चीनी चरूर एड़ कर लिजेगा आपने थ्री टैप वेलकम टेक्स का रिसीपी आपनों देखे हैं प्लीज सिपसंकर से चैनल पर बने लेने करें आप ऐसा ही इंट्रेस्टिंग रिसीपी देखने के लिए प्लीज आप लोग सेस्क्रेब आप तो करते हैं लेकिन बैल कोंदवाना भूल जाते हैं जो अच्छा अच्छा रिसीपी आप लोगों को सामने नहीं मिल पाता है तो ऐसा ही बहुत सरह रिसीपी सिपसंकर से अपने यूट्यूब चैनल पर सारे 300-400 वीडियो होने वाला है आप लोगों हाँ पर जाकर दे तो कमेंट करना ना भूले आज के लिए ठैंक यू